ओम नो भगवते वासू दिवायनमा दोस्तों कैसे हैं आप आशे बड़तों जहां भी होंगे सुर्ख्षित होंग और कुशाल होंगे दोस्तों सबसे पहले तो आप सबको नवरात्री के हर्दिक शुबकामना है हमारे जीवन में जो भी संकट अगर हैं हम यह जाहेंगे कि मा सब्सक्राने वीवर्स हैं आपको ध्यान होगा 2020 में यह करोना उस चैम आसपास था अभी लॉगड़न लगा नहीं था उस चैम से मैं कहता आ रहा था आपको जब यह मर्द्य प्रदेश में ड्रामा शरू हुआ था जो तिराजे संधिया को कैसे उन्होंने किया था तो मैंन जिसके दम पड़ी मत्यपर्देश जीते थे 2018 में उसके साथ उन्होंने क्या किया अब जिसके दम पर ही राजस्थान जीते हैं शराजस्थान में सबसे बवकूफ लोग होंगे अगर वो इसको कया कहता है सचे पैलीट को मुख्य में तेरा नहीं बनाएंगे मैं इसको सपोर्ट में इसलिए हूँ दोस्तों क्योंकि गहलोत आपको ध्यान होगा गहलोत ने वही आदमी है जिसे ने कहा था कि रेप तो होते हैं इसमें कुछ गलते तो लड़कियों की है रेप तो होते हैं लड़के तो अपना काम करें हैं इस तरीके के बयान रेप को सप चल रही है क्योंकि इसनों ने कहा दिया है कि हम चाहते हैं कि एक मौकत दें सचिन पैलोट को लेकिन फिर भी घहलोट में शर्ते रखी हैं कि वह नहीं बनेगा तो सचिन पैलोट भी नहीं बनेगा और बीज़े भी उससे बड़ी बेफकूफ होगी अगर घहलोट को अपने सा सचिन पैलोट की मैं इसको सपोर्ट इसलिए करता हूँ कॉंग्रेस का यह मैं वैसे नहीं कर रहा हूँ तथे इंगेल्स की कोई भी युवा चैरा जो इतना काम करता है प्रदेश में उसको चीव नुश्य बनाना बहुत जरूरी है ताकि युवा राजनेती से जुड़े जलोट जैसा व्यक्ति एक घटिया आदमी जिसने सिर्फ और सिर्फ क्राइम को बढ़ावा दिया है आपको ध्यार होका नहीं लाल पीसी के दम पर हो था कुछ नहीं कर पाई इसकी सरकाव खाली तो बढ़ावा तो यह लोग देते हैं कभी सच्छी बाइलट ने बहुत अगंदा रियक्शन दिया था इसके ओपर कि हमारे सरकार ढेली है तेकि मेरे साब से सच्छी बाइलट को मौका मिलना चाहिए और बहुत बेफको भी करेंगे अगर यह लोग सच्छी बाइलट को ज और बेफको भी बीजेपी बी ना करें अगर इसके साथ दोबारा सरकार बना ले तो गैलोद के साथ यह लोग नहीं होना है बहुत सारे विदायाक जैएं गलोद के बागी हो गए है और नामंकन से इसको बाइकर देगा है जो कॉंग्रेस प्रजएंट की जो नॉमिनेशन फाइल होने थे 30 तारीक तक वो उस दिस से भी घहलोत भार हो चुका है तो सफ है कि घहलोत का तो पता साफ होने वाला है और सच्छीन पैलट मेरे सबसे वकले मुख्यमंद्री होने चाहिए और शाद होंगे भी क्योंकि यूवव विक्ति को जिसको वैसी तना सपोर्ट मिला ह हो और मैं समझता हूं कि कहीं न कहीं थोड़ा सा हंदत्वू बाकी है सच्छीन पैलट के अंदर मैं भी मगलत हो सकता हूं लेकि फिलहाल मेरे को ऐसा लगता है कि सच्छीन पैलट अच्छा चाहरा है अगर आपको ज्यारा हो जब 2020 जुलाई जून में जब यह बात चली थी कि शायद जो है सच्छीन पैलट सरकार गिरा सकता है तो भी माना आपको काता है कि सच्छीन पैलट संद्या नहीं बना चाहिए चीफ मिनिशर बीग बीजेपी सपोर्टर में आपको यह बात कही थी क्योंकि वह भी एक अच्छा चाहरा नहीं है उसने कोई काम निके राजि को अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी कॉंगरेस के चुनापत की देखिए जाता तो मैं नहीं कहूंगो इसके बारे में क्योंकि पिती तरीकों नोमिनेशन फाइल होना है लेकिन जाता कि मैं आपको कहाता है कि जो भी बनेगा वो कटपुतली बनेगा और कटपुतली ही क्योंकि पहले नाव किसका सामने आ रहा था शेश्षी थरूर शेश्य थरूर जैसा व्यक्ति बहुत पढ़ा लिख ज्यरूर जैसा भी हैना है सबकी नजरों में गटिया तो हह ये लेकिन पढ़ा लिख्वत है ऐसे व्यक्ति अगर कॉंगरेस काचीफ मिनिश्र बनेगा त इनको क्या चाहिए जैसे इनने मनमोन सिंगो चीफ प्रायम निश्य बना था कि उनकी सुने तो वैसे ही यह लोग ध्यक्ष बनाएंगे जो गांधी परिवार की सुने बहुत चेहरा तब भी कॉंग्रिस परिवार का यह होगा चेहरा दूसरा होगा एक गुलाम रखेंगे वो गुलाम के नाम पर जो अब सामने आ रहे हैं सबसे बढ़ना नाम दिखविज जैसी कितना बडागुलाम है पताई है आपको और ये अज है Concept, flop चेहरा अज एमाकिन ने पिछले 20 साल में दिल्ली में ऐसा क्या किया मुझा पता हिए क्या किया है पिले 20 साल में पंदर साल में दिल्ली में क्या किया यह ध्यक्ष पत भी रहा और सुरी बीज़ बी का ओ सुरी कॉंगरेस का दिल्ली का ध्यक्ष रहा क्या किया इसने एक भी सीट नहीं जीत पाए एक सीट के एक भी बूत पर नहीं जीते थे इसने जो काम के दिल्ली में कुछ भी नहीं इसने किया तो यह भी फ्लॉक चहरा और वो महिला और जों खड़ गए यह भी फ्लॉक चहरा इसने भी क्या किया अब भीआन के लावए इसने क्या किया कुछी भी नहीं किया तो जितने भी फ्लॉक चहरे हैं लेकिन पुराने चहरे हैं जो कॉंगरेस और सोनिय मेडम के गुलाम है वो अब नमुंकन फाइल करेंगे चाहिए घलोथ हो चाहिए कोई क्या कहते है इसको सचतरूर हो यह सुनने वाले मत थे नहीं किसी के तो इनको चाहिए गुलाम जो गुलाम बने और वही गुलाम बने का ध्यान रखेगा कि मैं बहुत कॉंफिडेंस से कह रहा हूं कि most probably क्या पता सोनिय गांदी ही दुबारा ब होगा कोई बड़े बात थी कि सुनिय गांदी दुराहुल गांदी दुबारा मिल जाए वरना यह अपना गुलाम खड़ा कर देंगे जो साफ सी बात है दुसके उसके कुछ नाम लड़का नहीं और यह जो है गुलाम बने के जो है वो सामने आएंगे और कहींगा कि हम नया मेरी कोशिश है कि मेरी शौर्ट चूटी वीडियो होती है वो कम से कम हफते में तीन या चार आए और जो बड़ी वीडियो है वो दो या तीन आए तो दोस्तों सपोर्ट करते रहेगा और अपना शिरवाद मेरे बनाये रखिएगा चलतों दोस्तों जै हिंद जै भरत जै स तो नादा